असलामलेकूम तो बच्चों इसके पहले के वीडियो में हमने बहुत से आने वाले लवज सीखे हैं वर्ड्स और उनके प्रनाशियेशन आरविक में और उसके मीनिंग इंग्लिश में अब यहां पर जो है हम तसे आने वाले जो है words वो है उनका pronunciation सीखेंगे उनके meaning सीखेंगे तो यहां पर पहला word है हमारा तस जेर ती में ये को मिलाना है ती और नून उसके बाद उसमें अट करना है तो हो गया तीन अब बच्छों confused नहीं होना कि तीन का मतलब तो three होता है ये वो तीन नहीं है ये उर्दू का तीन नहीं है ये अरबिक का तीन है आपने खुरान में एक आयत सुनी होगी वत तीनी वत जैतून तो ये वो वाला तीन है तो तीन का मतलब होता है फिग तीन यानि फिग तजे ये ती और नून तीन और ये आपका ये जो शेप ऐसे इडियो में बता चुकी हूँ कि इसे तश्दीद कहते हैं, यह जहां पर भी आपको मिल जाएगा, आप समझ जाना, यह इस वक्त नून के ऊपर है, तो आप यह समझ जाएगे कि नून यहां पर दो बार है, तो एक नून त के साथ जाएगा, दूसरा नून वाओ के साथ तो त जबर नून, तन और नून पेश, वाओ, नून और तनूर, तनूर का मतलब होता है बच्चो, ओवन, तनूर मतलब ओवन, उसके बाद तीसरा बड़ है, तुफाह, तुफाह का मतलब होता है, आपल, तुफाह मिन्स एपल, त, पेश, तू, फ के साथ जुड़ेगा, यहाँ पे तश्दीद है, यानि दो बार फ है, तो एक फ के साथ जुड़ने के बाद त, पेश, उसमें फ मिलाएंगे तुफ, और फ में जबर है, और अलिफ मिलाएंगे उसमें फाह, तुफाह, तुफाह, तुफाह मिन्स एपल त जबर और उसमें मीम है मीम को जोड़ना है मीम पर इस सरकल का मतलब यह है कि यह मीम इसमें जुड़ेगा उस पर कोई जबर या जेर नहीं है तो तम और उसमें र तम्र इसे पढ़ेंगे तम्र तम्र का मतलब होता है डेट तम्र का मतलब होता है डेट तो पहला word है आपका तीन तीन का मतलब होता है फिग तन्नूर का meaning होता है ओवन तुफाह का meaning होता है एपल तम्र का meaning होता है डेट तो बच्चों यहाँ पे हमने तव से आने वाले words complete कर लिए हैं अब आप इनको ज़ादा से ज़ादा practice कीजिए pronounce करने की और इनका meaning याद करने के लिए take care, Allah hafiz